Hello, praise the Lord everyone. मैं वर्शिपर JASWINDER JASSI आप सबका प्रभु की हजूरी में स्वागत करती हूँ और मैं धन्यवाद करती हूँ पेज यीशु चंगाई सभा का। और सचमुच इन्होंने आज मुझे इनवाइट किया है। मैं प्रभु की हजूरी में इनका स्वागत करती हूँ, इनका धन्यवाद करती हूँ। और मैं PASTOR RAJA MASIH जी का धन्यवाद करती हूँ और जो कि दिल्ली से हैं और उन्होंने मुझे इनवाइट किया अपने पेज पर। पेज का नाम है यीशु चंगाई सभा और मैं चाहती हूँ आप मुझे ज्वाइन करें और हम कुछ समय, कुछ टाइम उस परमेश्वर के हजूरी में बिताएँ और उसकी महिमा करें, उसकी वर्शिप करें, ताकि प्रभु का जलाल हम इन इस वर्शिप के द्वारा देख पाएँ। और सचमुच आज के दिन में उस परमेश्वर ने जो हमें दिया हुआ है उस दिन में हम उसका धन्यवाद करें, उसे याद करते हुए इसकी महिमा करें। और मैं आपके साथ छोटा सा एक वचन भी शेयर करूँगी। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि दिवाली का त्योहार आज लोग मना रहे हैं, लोग दिए जला रहे हैं, लाइट्स जला रहे हैं, मोमबत्तियाँ जला रहे हैं। और हम उस विषय में भी आ, मैं छोटा सा वचन करूँगी आपके साथ शेयर। और उम्मीद करती हूँ आज के वचन के द्वारा, आज के इस वर्शिप के द्वारा प्रभु का आत्मा हमारे जीवनों में कार्य करेगा। और आइए जल्द से जल्द आप मुझे ज्वाइन करें, हम सब इकट्ठे होकर उस परमेश्वर के सामर्थ्य खुदा बाप की महिमा करें, ताकि वो, वो जो स्वर्ग में विराजमान है हमारी इस वर्शिप को देखते हुए आनंद के साथ हमें उसका उत्तर दे और हमारी प्रार्थनाओं का उत्तर देते हुए वो हमें ब्लेस करे। और मैं ज़्यादा टाइम ना लेते हुए एक बार फिर मैं PASTOR RAJA MASIH जी जो कि दिल्ली से हैं और जो जिन्होंने मुझे इनवाइट किया है अपने पेज पर, ये पेज का नाम है यीशु चंगाई सभा। और आइए सभी जल्द से जल्द मुझे ज्वाइन करें। मैं छोटी सी प्रार्थना के साथ इस वर्शिप को स्टार्ट करूँगी। Thank you Father, glory be to God. मेरी सामर्थ्य खुदा बाप, तेरा जलाल हमारे जीवनों में कार्य करे और प्रभु सचमुच तू महिमा के योग्य है। प्रभु मैं धन्यवाद करती हूँ तेरे दास के लिए जिन्होंने मुझे इनवाइट किया है। प्रभु जी सचमुच खुदा बाप मेरे परमेश्वर, इनके इस पेज के लिए मैं प्रार्थना करती हूँ, इनकी पूरी टीम के लिए प्रार्थना करते हैं। खुदा बाप जिस तरह इन्होंने मुझे इनवाइट किया इसी तरह वे खुदा बाप बहुत सारी रूहों को ये पेज बचाने का कारण बने और बहुत सारी रूहें इस पेज के द्वारा तेरे दास के द्वारा बचाई जाएँ और प्रभु उन्हें और अधिक रीति के साथ ब्लेस कर आशीषित कर। ये ऐसे ही अपने पिता तेरे नाम की महिमा करते रहे, तेरे नाम का जलाल देखने पाए। खुदा बाप तेरा धन्यवाद करती हूँ, शुक्र करती हूँ, धन्यवाद यीशु नासरी के नाम से मांगती हूँ, आमीन।
और मैं एक बार फिर आप सबका जो मुझे देख रहे हैं लाइव, जिन्होंने मुझे ज्वाइन किया है, आप सबका प्रभु यीशु मसीह की हजूरी में स्वागत करती हूँ। जय मसीह की, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। और जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि आज के दिन जैसे कि दीपावली का दिन है और जो हमारे मसीही भाई बहन है वो भी इस त्योहार को मना रहे हैं। दीपावली में दिए जला रहे हैं और लाइट्स जला रहे हैं, पटाखे फोड़ रहे हैं। और मैं उस विषय के लिए छोटा सा वचन आपके साथ शेयर करूँगी और उम्मीद करती हूँ ये वचन जो आपको जबकि आप, मैं जानती हूँ कि आप खुद भी ये जानते हैं, वचन के बारे में नॉलेज है आपको, मेरे से ज़्यादा नॉलेज है आप सबको। और मैं छोटा सा वचन आपके साथ शेयर करूँगी और वर्शिप भी करूँगी। और वो जितने लोग मुझे ज्वाइन कर चुके हैं या देखना चाहते हैं या और भी आना चाहते हैं इस पेज पर, और जल्दी से जल्दी अपने कमेंट में आएँ और प्रभु की महिमा के लिए एक बार हालेलुया और जय मसीह की प्रेज द लॉर्ड कहें, ताकि हम उस परमेश्वर को दिखा सके कि प्रभु हम तेरी हजूरी में हैं। क्योंकि खुदा बाप का वचन कहता है कि जहाँ दो या तीन मेरे नाम में एकत्र हूँ मैं हाजिर हूँ। और मैं उम्मीद करती हूँ कि इस लाइव सेशन के दौरान जब आप ये चीज़ें जो मैं आपको बोल रही हूँ फॉलो करेंगे, जब ये चीज़ें आप करेंगे तो सचमुच प्रभु का आनंद हमारे जीवन में आएगा और हम अपने छुटकारे को लेंगे। और आइए मैं प्रभु की महिमा के लिए वर्शिप करूंगी और ये वर्शिप सॉन्ग आपके लाइफ में कार्य करे, आप सेम ना रहें और आप प्रभु की महिमा करते रहें, अपने जीवनों में एक ब्लेसिंग को देखें। अपनी आंखों को बंद करते हुए इस परमेश्वर की महिमा का आनंद लेते हुए हम गाएंगे, जब यहोवा है मेरी तरफ क्या बिगाड़ेगा इंसान मेरा। जब यहोवा है मेरी तरफ क्या बिगाड़ेगा इंसान मेरा। जब यहोवा है मेरी तरफ क्या बिगाड़ेगा इंसान मेरा। यहोवा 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 यहोवा। गर मुश्किलें आए लाखों हजारों, मुश्किल कुशा मेरा शाफी। रोकेंगे क्या ये गमों के अंधेरे, है रहनुमा मेरा शाफी।
है रहनुमा मेरा शाफी, है रहनुमा मेरा शाफी। एक किरण उसी के पड़ने से ही मेरे जीवन में फैले सवेरा। एक किरण उसी के पड़ने से ही मेरे जीवन में फैले सवेरा। यहोवा, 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 यहोवा। जो तकते रहते हैं यीशु मसीह को, होंगे ना वो शर्मसार। जो तकते रहते हैं यीशु मसीह को, होंगे ना वो शर्मसार। यीशु के चाहने वालों के लिए उसकी दया बेशुमार। यीशु के चाहने वालों के लिए उसकी दया बेशुमार। उसकी दया बेशुमार, उसकी दया बेशुमार। उसके डरने वालों के चुफेरे डाल रहते हैं दूत अपना घेरा। यहोवा, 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 यहोवा। आप भी कहें मेरे साथ, यहोवा, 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 यहोवा। कलीसिया, आप कहते हुए इस परमेश्वर से कि खुदा बाप, जब आप मेरी तरफ है तो कोई इंसान, कोई मनुष्य, कोई दुश्मन मेरा विरोधी कैसे हो सकता है मेरे खुदावंद। अपने आप को उस परमेश्वर को सौंपते हुए, क्योंकि उन्हें उस परमेश्वर को किसी साज की जरूरत नहीं है। वो परमेश्वर हमारा सिर्फ दिल चाहता है, वो परमेश्वर हमारा विश्वास चाहता है, हमारा मन चाहता है। अगर आपका मन उस परमेश्वर की ओर है तो आप मेरे साथ मिलकर कहते हुए यहोवा, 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 यहोवा। सचमुच वो परमेश्वर हमारा यहोवा खुदा बाप राफा नीसी हमारी प्रार्थनाओं का उत्तर देने वाला हमारे साथ है। तो मेरे साथ कहते हुए यहोवा, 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 यहोवा। हो गोलियत चाहे जितना बढ़ावे दाऊद के जैसे लड़ेंगे। हो गोलियत चाहे जितना बड़ा भी दाऊद के जैसे लड़ेंगे। राहों में हो चाहे लाल समंदर आगे तो फिर भी बढ़ेंगे, आगे तो फिर भी बढ़ेंगे, आगे तो फिर भी बढ़ेंगे। चाहे दुश्मन के घेरे में हो, चाहे मौती की वादी का घेरा, चाहे दुश्मन के घेरे में हो, चाहे मौत की वादी का घेरा, चाहे दुश्मन के घेरे में हो, चाहे मौत की वादी का घेरा, चाहे आग के भट्टियों में हो, चाहे आगे की भट्टियों में हो, डाला हो चाहे शेरों ने घेरा, जब यहोवा है मेरी तरफ क्या बिगाड़ेगा इंसान मेरा। यहोवा, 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 यहोवा। कलीसिया कहे यहोवा, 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 यहोवा। Thank you Father, thank you, glory be to God. मेरे खुदा बाप तेरा धन्यवाद करती हूँ प्रभु यीशु मसीह जी। खुदा बाप प्रभु जितने लोग मुझे ज्वाइन कर रहे हैं प्रभु, जितने लोग मुझे देख रहे हैं, वॉच कर रहे हैं प्रभु, सचमुच तेरा आनंद इनका बल है, तेरा आत्मा इनके लाइफ में कार्य करे पिता परमेश्वर। प्रभु यीशु मसीह ये वर्शिप का सुनना खुदा इनकी जीवन में सौ गुना फल को लेके आए, इन्हें ब्लेस कर, इन्हें आशीषित कर खुदा बाप। जितने लोग, जितने जन विश्वास करते हैं प्रभु कि तू ही हमारा खुदा बाप, तू लड़ने की सामर्थ्य रखता है, तू हमारे लिए लड़ेगा, तू मेरा यहोवा निसी है, यहोवा राफा है परमेश्वर। खुदा बाप उनकी प्रार्थनाएं कभी व्यर्थ नहीं जाती। जो रूह और सच्चाई के साथ वर्शिप करते हैं उनकी प्रार्थनाएं कभी व्यर्थ नहीं जाती। जो आप पर विश्वास रखते हैं उनकी प्रार्थनाएं कभी नहीं जाती पिता व्यर्थ। जो खुदा बाप तुझ पे विश्वास करता है और मानता है कि खुदा तू मेरे लिए सब कुछ कर सकता है, जैसा कि दाऊद लड़ा सिर्फ परमेश्वर पर फेद करते हुए, जैसे लाल समंदर से परमेश्वर ने मूसा को निकाला और अपने लोगों को, अपने कलीसिया को छुड़ाने की सामर्थ्य दी, वही परमेश्वर हमारा परमेश्वर आज हमारे साथ है। और मैं उस परमेश्वर का धन्यवाद करती हूँ। सचमुच मेरा ऐसी वर्शिप करना, उसका होली स्पिरिट, उसका आत्मा मुझे छू रहा है और मैं, मैं महसूस कर रही हूँ कि सचमुच प्रभु का आत्मा हमारे साथ है, हमारे साथ वो बात, वो खुश है, हमारी प्रार्थनाएं सुन रहा है, वो हमारी वर्शिप को वो सुन रहा है। तो मुझे, मेरा बिलीव है कि जब आप जितने लोग मुझे देख रहे हैं, जब आप भी उस परमेश्वर से रूह और सच्चाई के साथ उससे जुड़ेंगे और मांगेंगे परमेश्वर से, वो आपको देगा। और मैं एक बार फिर आपके साथ एक वर्शिप सॉन्ग को गाऊंगी और उम्मीद करती हूँ ये वर्शिप सॉन्ग जैसे परमेश्वर हमें हौसला देता है, जैसे परमेश्वर हमें जोड़ता है अपने साथ, ये भी सॉन्ग, ये वर्शिप सॉन्ग आपके जीवनों में हर बंधन, हर छुटकारे को लेके आएगा, हर बंधन को तोड़ते हुए छुटकारा आपके जीवनों का हिस्सा बनने पाएगा। तो मैं प्रभु के उस आनंद को महसूस कर रही हूँ और विश्वास करती हूँ आप भी उस आनंद को महसूस करेंगे। यहोवा, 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 यहोवा। Hallelujah, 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 आमीन। सचमुच हालेलुया के साथ आपके जीवनों में से हर बंधन, हर बीमारी, हर एक प्रॉब्लम आपके जीवनों में से जाए यीशु नासरी के नाम से। हालेलुया के द्वारा आपके लाइफ में छुटकारा आए यीशु नासरी के नाम से। या रे be Lord in the रे ऑफ स्टॉमन and the heavy row so become the Lord एबिशोर बला। अपनी आँखों को बंद करें, मैं प्रार्थना करूँगी और सचमुच प्रभु का आत्मा आपके जीवनों को छुएगा। अपनी आँखों को बंद करें कलीसिया। आई विरो पेमेन लीट एंड this Lord. ओ मेरे खुदा बाप, सचमुच तू मेरा यहोवा परमेश्वर है प्रभु। तेरा वचन कहता है कि जितने जन मुझे पुकारते हैं विश्वास के साथ, मैं उनको उत्तर देता हूँ प्रभु। तू पिता खुदा बाप, जितने लोग अपने बोझ के खुदावंद अपने बोझ को आप पर डालना चाहते हैं और चाहते हैं कि खुदा आप उनका बोझ उठाएँ प्रभु, तेरा वचन कहता है सब थके मांदे लोगों मेरे पास आओ, मैं जो तुम्हें आराम दूँगा। और प्रभु इन्हें आराम देने वाला, इन्हें शांति से भरने वाला तू मेरा खुदा बाप हमारे बीच में है आज। और उनसे मांगते हुए, उनसे पुकारते हुए कहें, सुनने वाला वो हमारा परमेश्वर हमारे बीच में है। कलीसिया वेरी लॉर्ड एम द रिस्ट वो खोम द लाराबा। यहोवा परमेश्वर सचमुच मेरे खुदावंद, तेरे लिए कुछ भी असंभव नहीं है प्रभु, तू सब कुछ करने की सामर्थ्य रखता है। आइए मैं फिर एक वर्शिप सॉन्ग आपके साथ गाऊँगी और आप मुझे मेरे साथ दें और तालियों के साथ उस परमेश्वर का धन्यवाद करें। और जितने लोग मुझे देख रहे हैं वो अपनी फैमिली फैमिलियों के साथ बैठे मुझे देखें और तालियों के साथ हर एक पर्सन इस परमेश्वर की महिमा का आनंद ले, उस परमेश्वर को महसूस करे, उसकी हजूरी को महसूस करें अपने जीवनों में। हम गाएँगे सॉन्ग मिठा नाम यहोवा दा मेरे दिल विच रहंदा है।
ਮਿੱਠਾ ਨਾਮ ਯਹੋਵਾ ਦਾ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਵਸ ਜਾਵੇ। ਯਿਸੂ ਰਾਜਾ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨਿਆਂ ਚੋਂ ਮੈਨੂੰ ਬਰਕਤ ਮਿਲ ਜਾਵੇ। ਮਿੱਠਾ ਨਾਮ ਯਹੋਵਾ ਦਾ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਵਸ ਜਾਵੇ। ਯਿਸੂ ਰਾਜਾ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨਿਆਂ ਚੋਂ ਮੈਨੂੰ ਬਰਕਤ ਮਿਲ ਜਾਵੇ। ਯਿਸੂ ਰਾਜਾ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨਿਆਂ ਚੋਂ ਮੈਨੂੰ ਬਰਕਤ ਮਿਲ ਜਾਵੇ। ਮੈਨੂੰ ਰੱਖੀ ਤੂੰ ਯਹੋਵਾ ਸਾਂਭ ਕੇ, ਕਦੇ ਛਲ ਨਾ ਕਪਟ ਆਵੇ। ਮੈਨੂੰ ਰੱਖੀ ਤੂੰ ਯਹੋਵਾ ਸਾਂਭ ਕੇ, ਕਦੇ ਛਲ ਨਾ ਕਪਟ ਆਵੇ। ਸੋਟੀ ਲਾਠੀ ਵਾਲੀ ਤਾੜ ਨਾ ਰੱਖੀ, ਮੈਨੂੰ ਕਦੇ ਨਾ ਘਮੰਡ ਆਵੇ। ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਮੇਰੇ ਯਿਸੂ ਜੀ, ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਮੇਰੇ ਯਿਸੂ ਜੀ, ਬਸ ਤੇਰੀ ਹੀ ਥਾਂ ਹੋਵੇ। ਮਿੱਠਾ ਨਾਮ ਯਹੋਵਾ ਦਾ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਵਸ ਜਾਵੇ। ਯਿਸੂ ਰਾਜਾ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨਿਆਂ ਚੋਂ ਮੈਨੂੰ ਬਰਕਤ ਮਿਲ ਜਾਵੇ। ਯਿਸੂ ਰਾਜਾ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨਿਆਂ ਚੋਂ ਮੈਨੂੰ ਬਰਕਤ ਮਿਲ ਜਾਵੇ। ਮੇਰਾ ਬਲ ਵੀ ਯਹੋਵਾ ਤੂੰ ਤੇ ਚਟਾਨ ਯਹੋਵਾ ਤੂੰ, ਮੇਰੇ ਲੁਕਣ ਦੀ ਥਾਂ ਵੀ ਤੂੰ, ਮੇਰਾ ਮਾਣ ਯਹੋਵਾ ਤੂੰ। ਤੇਰੇ ਲਿਖ ਲਿਖ ਗੀਤਾਂ ਨੂੰ, ਤੇਰੇ ਲਿਖ ਲਿਖ ਗੀਤਾਂ।
ਨੂੰ ਮਨ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਭਰ ਜਾਵੇ। ਮਿੱਠਾ ਨਾਮ ਯਹੋਵਾ ਦਾ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਵਸ ਜਾਵੇ। ਯਿਸੂ ਰਾਜਾ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨਿਆਂ ਚੋਂ ਮੈਨੂੰ ਬਰਕਤ ਮਿਲ ਜਾਵੇ। ਯਿਸੂ ਰਾਜਾ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨਿਆਂ ਚੋਂ ਮੈਨੂੰ ਬਰਕਤ ਮਿਲ ਜਾਵੇ। सचमुच वो परमेश्वर हमें देने वाला परमेश्वर है और वो खुदा बाप का वचन जब जीवित वचन हमारे लाइफ में आता है तो हम चंगाई को, हम अपनी रिहाई को, अपनी आज़ादी को, अपने छुटकारे को लेते हैं। और मैं प्रभु यीशु मसीह जी का एक बार फिर धन्यवाद करती हूँ कि मैं इस लायक नहीं थी, लेकिन उस परमेश्वर ने मुझे चुना, मेरी फैमिली से मुझे चुना, मुझे गिफ्ट दिया, वर्शिप का गिफ्ट दिया, गॉड गिफ्ट हूँ मैं। और मैं सचमुच दिल की गहराइयों से इस परमेश्वर का धन्यवाद करती हूँ। मैं इस लायक नहीं थी, मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मैं ऐसे परमेश्वर की वर्शिप करूंगी और वो परमेश्वर ने मुझे चुना था मेरी माँ की कोख से। और आज मैं आपके सामने हूँ, आप मुझे वर्शिप करते हुए देख सकते हैं मेरे पेज पर, वर्शिप पर JASWINDER JASSI पेज है मेरा। और आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल को फॉलो कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं, ताकि आप उस परमेश्वर की महिमा को सुने और उसके जलाल को देखें। मेरे, मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है वर्शिपर JASWINDER JASSI ही है। और मैं सचमुच परमेश्वर के दास PASTOR RAJA MASIH जी का दिल से धन्यवाद करती हूँ कि उन्होंने मुझे अपने पेज पर, यीशु चंगाई सभा पेज पर इनवाइट किया है। और मैं अपने आप को खुशनसीब समझती हूँ क्योंकि प्रभु का आत्मा, जब मैं वर्शिप कर रही हूँ, जब मैं आपसे बात कर रही हूँ, सचमुच प्रभु का आत्मा मेरे साथ बात कर रहा है। उसका, आ, आ, उसका आत्मा, उसके होली स्पिरिट उसका मुझे महसूस हो रहा है। और मैं आपके साथ आज के दिन के लिए एक वचन को शेयर करना ज़रूर चाहती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि ये वचन आपके जीवनों में सौ गुना फल को लेके आए। और ये आज की वर्शिप के लिए मैं विश्वास करती हूँ प्रभु यीशु मसीह जी आज की इस वर्शिप में प्रभु जितने लोगों ने मुझे सुना है प्रभु वो सेम ना जाए, उनके जीवनों में तेरा आत्मा काम करे और प्रभु उनके हर एक मन की इच्छाओं को आप पूरा करें। प्रभु ये वर्शिप तूने खुदा मुझे गिफ्ट किया हुआ है खुदा बाप, और तेरा वचन कहता है पिता तूने मुझे मुझसे वादा किया जब तू गाएगी तो लोग हीलिंग को लेंगे। तूने मुझसे वादा किया है प्रभु जब तू किसी के लिए प्रार्थना करेगी तो लोगों के जीवन में छुटकारा आएगा। और सचमुच मैं मानती हूँ कि आज आपके जीवनों में छुटकारा आएगा, आप सेम नहीं रहेंगे।
और मैं ज़्यादा समय आपसे बात ना ज़्यादा करते हुए मैं मेन, आ, आपसे वचन शेयर करूंगी। जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज दीपावली का त्योहार सभी लोग इस दुनिया में पूरे, पूरे वर्ल्ड में मना रहे हैं। और ज-, जैसा कि मसीह लोग, जो क्रिश्चियन लोग हैं, वो भी, अ, म-, मना रहे हैं दीपावली और दिए जला रहे हैं, लाइट्स जला रहे हैं, पटाखे चला रहे हैं। लेकिन मैं एक वचन आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ और मैं, मुझे पता है कि आप सब बहुत समझदार हो, आप वचन की बहुत नॉलेज रखते हो, लेकिन फिर भी मैं चाहूंगी कि आप इस वचन को सुने। जैसा कि यशायाह एक बाब में, बाब की चौदह आयत में लिखा है, तुम्हारे नए चांदों और नियत पर्वों के मानने से मैं जी से बैर रखता हूँ, वह सब मुझे बोझ से जान पड़ते हैं, मैं उनको सहते सहते उकता गया हूँ। और, अ, आगे पढ़ती हूँ मैं कि लिखा है कि जब तुम मेरी ओर हाथ फैलाओ तब मैं तुमसे मुंह फेर लूंगा, तुम कितनी ही प्रार्थना क्यों ना करो तो भी मैं तुम्हारी ना सुनूंगा, क्योंकि तुम्हारे हाथ खून से भरे हैं। मैं, अ, जो दो आयत यशायाह एक बाब की चौदह और पंद्रह आयत में पढ़ चुकी हूँ, एक बार फिर रिपीट करूंगी और जितनी मुझे प्रभु का आत्मा मुझे गाइड करे मैं इस वचन को आपके साथ शेयर करूंगी। और उम्मीद करती हूँ ये वचन आपकी बुद्धि में, आपकी अकल, आपकी समझ में आए और आप सौ गुना फल को लेके आए। एक बार फिर पढ़ते हुए कहूंगी कि यशायाह एक की चौदह बाब में लिखा है, तुम्हारे नए चांदों और नियत पर्वों के मानने से मैं जी से बैर रखता हूँ, वह सब मुझे बोझ से जान पड़ते हैं, मैं उनसे सह, उनको सहते सहते उकता गया हूं। और आगे कहते हैं, जब तुम मेरी ओर हाथ फैलाओ तब मैं तुमसे मुंह फेर लूंगा, तुम कितनी ही प्रार्थना क्यों ना करो तो भी मैं तुम्हारी ना सुनूंगा, क्योंकि तुम्हारे हाथ खून से भरे हैं। जैसा कि प्रभु का वचन कहता है कि जब हम प्रभु के वचनों की ओर अपना मन नहीं लगाते, जब हम उनके वचन को नहीं सुनते हुए, समझते हुए भी हम ये वो त्योहार, वो, अ, फेस्टिवल्स वो, अ, मनाते हैं हम, जैसे दीपावली का आज के दिन में लोग, अ, जरूर मसीह लोग भी पटाखे चलाते हैं, दिए, अ, बाती, ला-, लाइट्स जलाते हैं, ये सब होता है। लेकिन वो वचन नहीं देख रहे हैं कि, कि परमेश्वर इन सब चीजों से घृणा करते हैं और वो कहते हैं कि अगर तुम इस इंसानी मनुष्य त्योहारों को मनाओगे, मेरे, मेरे वचन को अनदेखा करोगे और जब तुम मुझे पुकारोगे तब मैं तुम्हारे और तुम्हारी प्रार्थनाओं को नहीं सुनूंगा, अपने मुंह को फेर लूंगा।
एक कड़वा सच भी कह सकते हैं। और मैंने, मैं आपको सच में बताऊं, जितने लोग मुझे देख रहे हैं, मैं परमेश्वर के उस डर में बोल रही हूं कि मैंने कभी भी लाइव होकर वचन को नहीं बोला है, कभी वचन को शेयर नहीं किया है। लेकिन आ, मेरे मुझे एक कॉल के द्वारा उन्होंने जब वचन मैंने बोला, मेरे बहुत ही करीबी है मेरे आ, मेरे दोस्त ले ले आप परमेश्वर में कुछ भी आप मान सकते हैं कि मेरे बहुत ही करीबी इंसान ने, जो मेरे साथ जुड़ा हुआ इंसान है, उन्होंने जब मुझे इस विषय में बोला तो मैंने पहले मैं भी हंस हंसी। और जब उन्होंने मुझे ये वचन, मैंने उनको बोला कि आप मुझे वचन भेजें, उन्होंने मुझे वचन भेजा और सचमुच मुझे ये लग रहा है कि ये परमेश्वर के ओर से उन्होंने मेरे साथ बात की आज दीपावली के दिन के लिए कि आज का दिन हमारे लिए हम इन्हें नहीं मना सकते, क्योंकि प्रभु इन सब चीजों से घृणा करते हैं, वो इन सब चीजों से बैर रखते हैं। और उन्होंने जब मुझे वचन भेजा, मैंने पढ़ा तो मुझे लगा कि मैं आपके साथ शेयर करूं। और आज फर्स्ट टाइम मुझे लाइव में वचन बोल रही हूं और उम्मीद करती हूं कि आप ये वचन को समझ रहे हैं और सचमुच प्रभु आप आप की बुद्धि में डाल रहे हैं, आपकी आपको समझ आ रहा है कि प्रभु क्या चाहते हैं कि अगर अगर हम प्रभु की आवाज को नहीं सुनते, उसके वचन को अनदेखा करते हैं, जानते हुए भी हम बहुत सा, बहुत सारे लोग हैं जो ये जानते हैं कि परमेश्वर का वचन क्या कहता है, वो किस किन किन चीजों से घृणा करता है, लेकिन हम फिर भी वही काम करते हैं। तो ये चीजें उनके, जब हम परमेश्वर से बोलते हैं कि हम हमें चंगाई दे, हमें ब्लेस कर, हमें आशीषित कर, तो परमेश्वर कहता है कि मैं तुम्हें नहीं जानता। अपना मुंह, अपना मुख वो फेर लेता है, तब हमें कितना दर्द होता है, दुख होता है, ये हम समझ सकते हैं। जब मैं वचन बोल रही हूं तो मुझे खुद तकलीफ हो रही है ये चीज के लिए कि जब हम प्रार्थना करेंगे वो हमारी प्रार्थना को नहीं सुनेगा तो हम हम क्या करेंगे। तो मैं चाहती हूं कि आप ये वचन को देखें, जांचें और उस परमेश्वर से कहें कि खुदा बाप सचमुच तू हमारी ज्योति है, क्योंकि खुदा बाप खुद चानन है, खुद वो रोशनी है हमारे लिए। तो हम ये रोशनी जो दुनियाई दुनियावी रोशनी है, संसारिक रोशनी, हम उस पर क्यों चल रहे हैं, क्यों देख रहे हैं, क्यों ये सब कर रहे हैं। तो मैं प्रभु का धन्यवाद करती हूँ ये वचन के लिए और धन्यवाद करती हूँ वो खास इंसान जिसने मुझे ये वचन दिया, जिन्होंने मुझे बोला कि ये वचन प्रभु का जो हमारे जीवनों में आज के दिन के लिए स्पेशल है, तो मैंने सोचा कि मैं आपके साथ शेयर करूं कि हम ये सब चीज़ों के और ना देखें, हम उस परमेश्वर का धन्यवाद करें आज के दिन। और मैं सचमुच बहुत खुश हूँ आज के दिन में जितने लोग मुझे देख रहे हैं कि हम नहीं जानते कि वो परमेश्वर हमारे आज हमारी कौन सी प्रार्थना आज उस परमेश्वर के उस राज्य में पहुंच चुक, चुकी है। जितने लोग मुझे देख रहे हैं, मुझे मेरा बिलीव है ये, ये सब लोगों की लाइफ सेम नहीं रहेगी और टेस्टिमनी के साथ ये सभी आएंगे, क्योंकि हमने परमेश्वर की ओर देखा है, हमने उसके वचन को याद रखा है। हम बाहर नहीं देख रहे हैं कि लोग क्या कर रहे हैं। अभी भी शायद मैं ये लाइव कर रही हूँ तो बाहर शोर पड़ रहा है, हमारे यहाँ बहुत सारा शोर है, धुआं है। मैं अभी बाहर लाइव से पहले जब गई थी, बहुत इतना ज्यादा पोल्यूशन था, कितना मतलब लोग देख रहे हैं कि अपना अपना एंजॉय जरूर कर रहे हैं ये, लेकिन हम पॉपुल देख रहे हैं कि पोल्यूशन हो रहा है, कितना नुकसान कर रहे हैं हम सब। तो मैं ज़्यादा बात नहीं करते हुए मैं इतना कहूँगी कि हम प्रभु के वचन को याद रखें और वो क्या चाहते हैं हमारे जीवनों में वो देखें और उस परमेश्वर का धन्यवाद करते रहें, उसकी महिमा करते रहें, उसको उसके नाम को जलाल देते रहें। और हालेलुया वर्ड ऐसा शब्द है कि आपके जीवनों को हिल, हिला दे सकता है। हालेलुया ऐसा शब्द है आपकी लाइफ सेव नहीं रहेगी। और आप उस परमेश्वर को हमेशा याद रखें, उसको उसको महिमा देते रहें और कहें कि परमेश्वर आप ही हमारी रोशनी है, आप सब कुछ कर सकते हैं। और ये वचन प्रभु जो हमने दिया है खुदा बाप, आपने हमें दिया है खुदा बाप, और हमने खुदा बाप सुना है, ये हमारे जीवनों में सौ गुना फल को लेके आए। और हमें हम कभी भी ऐसा काम ना करें जिससे आप घृणा करते हैं प्रभु, हम कभी भी ऐसा काम ना करें जिससे आप बैर रखते हैं खुदा खुदा बाप। और प्रभु हम हमेशा खुदा बाप तेरी अधीनगी में चलें और हम खुदा बाप वही करें जो आपको पसंद है। उनसे बोलते हुए कहें कि प्रभु जब मैं पुकारूं तो तू मुझे सुने और उसका उत्तर उसी वक्त मुझे मिले। अगर आप चाहते हैं कि जब हम पुकारें वो हमारा परमेश्वर उसी वक्त हमें उत्तर दे, तो आप इस वचन के अनुसार चलें। और धन्यवाद करती हूँ उस परमेश्वर का जिसने मुझे इस लायक बनाया। और मैं आपके साथ आज ये वचन शेयर कर रही हूँ, वर्ड ऑफ गॉड को शेयर कर रही हूँ और वर्शिप कर रही हूँ। सचमुच आज का दिन मेरे लिए ब्लेसिंग का दिन है और आप सबके लिए भी ब्लेसिंग का दिन है। और मैं चाहती हूँ कि जब ये वर्शिप, ये लाइव सुनने के बाद आपको प्रभु का आत्मा ने आपको छुआ है, आपके जीवन में हलचल की है, आपको छुआ है, आपको महसूस हुआ इसकी प्रेजेंस, तो आप इस कमेंट बॉक्स में जाकर आप हमसे शेयर करें, अपनी प्रार्थनाओं को कमेंट बॉक्स में डाल, डाल दें। जो चाहते हैं आपके लिए प्रार्थना कर, चाहते हैं आपके लिए हम मैं प्रार्थना करूं तो मैं आपके लिए प्रार्थना करूंगी। आप अपनी प्रार्थनाओं को कमेंट बॉक्स में भेज सकते हैं और आप बता सकते हैं कि परमेश्वर के इस वचन के द्वारा आपके जीवन में क्या हुआ और अपनी टेस्टिमनी जरूर इस पेज पर, जो कि जिस पेज पर मैं लाइव हुई हूँ, यीशु चंगाई सभा, इस पेज पर आप अपनी टेस्टिमनी भी शेयर कर सकते हो। सॉरी, और मैं लास्ट में एक और वर्शिप सॉन्ग गाऊंगी और आप इस सॉन्ग के द्वारा प्रभु की महिमा करें मेरे साथ। Thank you, hallelujah, thank you Jesus, hallelujah, praise God, thank you, glory be to God. सचमुच तू महिमा के योग्य है मेरे सामर्थ्य परमेश्वर। ओ मेरे भला खुदा बाप, तू मेरी प्रार्थनाओं को सुनने वाला परमेश्वर है खुदाबंद। मैं तेरा धन्यवाद करती हूँ प्रभु यीशु मसीह जी। रे बादशाह को दोलो रसीम दाला। Thank you Lord, thank you Father. या वर बेसी भावली और आवा खुम दाराना। Yes yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. आइए अपनी आंखों को बंद करें और उस परमेश्वर की वर्शिप करें मेरे साथ। ऐ खुदा के रूह, छू हमें तू छू, ऐ खुदा के रूह, छू मुझे तू छू। आप भी कहें, ऐ खुदा के रूह, छू मुझे तू छू, ऐ खुदा के रूह, छू मुझे तू छू। तेरी हजूरी में खड़े हैं, तेरी हजूरी में खड़े हैं, हमें नजर आ तू, ऐ खुदा की रूह, छू मुझे तू छू, ऐ खुदा के रूह, छू मुझे तू छू। मेरा यीशु यीशु, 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 मेरा यीशु यीशु। तू छुए हमें मिले आजादी, तू छुए हमें मिले आजादी, हो जाए तेरे मसा के आदि, हो जाए तेरे मसा के आदि, दिल में हमारे तू आ, महके तेरी खुशबू, दिल में हमारे तू आ, महके तेरी खुशबू। ऐ खुदा के रूह, छू हमें तू छू, ऐ खुदा के रूह, छू हमें तू छू, मेरा यीशु यीशु, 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 मेरा यीशु यीशु। Hallelujah, praise God, hallelujah. उम्मीद करती हूँ परमेश्वर का आत्मा ने आपको छुआ है और जिन्होंने मुझे अपने, अ, प्रार्थनाएं, अ, बोली है, मुझे कहा है प्रार्थनाओं के लिए, मैं उनके कमेंट पढ़ते हुए उनके लिए प्रार्थना करूंगी। बबीता पटेल जी, उनके लिए हम प्रार्थना करते हैं, उनकी फैमिली के लिए, जॉब ट्रांसफर और होम ब्लेसिंग के लिए आपके लिए मैं प्रार्थना करती हूँ। प्रभु यीशु मसीह जी, इस बहन के लिए मैं प्रार्थना करती हूँ, खुदा बाप तेरा जलाल इनके जीवन में कार्य कर प्रभु जी, तेरा आत्मा इनके लाइफ में ठहरे प्रभु जी, तेरा आत्मा प्रभु यीशु मसीह इनके जीवन में काम करे। खुदा बाप तेरा वचन कहता है मांगो तो दिया जाएगा। प्रभु यीशु मसीह मैं मांगती हूँ तेरी बेटी के लिए प्रभु खुदा बाप, जिस विश्वास के साथ इन्होंने खुदा बाप अपनी प्रार्थनाओं को सन्मुख रखा है, आपके सामने रखा है प्रभु, होने पाए इनके जीवनों में, इनके घराने में, इनके घर में, इनकी फैमिली में, और प्रभु ये एक बड़ी टेस्टिमनी के साथ आने पाए। प्रभु तेरा आत्मा इनके जीवनों में काम करे। प्रभु यीशु मसीह तेरी ब्लेसिंग की मैं घोषणा करती हूँ in the name of Jesus. Hallelujah.
प्रार्थना करते हैं हम इनके मदर के लिए भी बोला है, हम, मैं आपकी पूरी फैमिली को यीशु नासरी के ब्लड में कवर करती हूँ, सील करती हूँ। और आशा, आशा जी के, अ, लिखा हुआ है, प्री, अ, प्लीज प्रे फॉर मी। मैं प्रार्थना करती हूँ आशा जी आपके लिए भी, आपकी फैमिली के लिए, कि प्रभु का आत्मा हमेशा आपके साथ रहे, आपके साथ, आपके घराने में, आपका आना जाना जहां भी आप जाएं, हर एक चीज में आपका पिता परमेश्वर आत्मा इनकी लाइफ में काम करता रहे। और खुदा बाप आपके ब्लड में, आपके लहू में इनको कवर करती हूँ, इनकी फैमिली को, इनके घराने को और इनके हर उस हिस्से को जो इनके साथ जुड़ा हुआ है। हालेलुया। आमीन कहते रहें। और जिनका मैं नाम लेते हुए प्रार्थना कर रही हूँ वो आमीन जरूर लिखें, ताकि हम उस परमेश्वर से कहें कि प्रभु जी जो हमने प्रार्थना में मांगा आपने हमें दे दिया है, और आमीन करते हुए उन्हें रिसीव करें अपने जीवनों में। और सचमुच ये प्रार्थना ही आपके जीवनों में टेस्टिमनी को लेके आएगी। आगे, अ, मोन-, मोनाली जी, अ, जो कि उनकी प्रार्थना है कि please pray for my husband Vijay. Okay ठीक है, आपने लिखा है कि बंधन टूटे रिटर्न आए बच्चों के साथ फैमिली। ओके ठीक है, ओके मैं आपके लिए प्रार्थना करती हूँ कि परमेश्वर ये सिस्टर जो खुदा बाप तेरे खून की खरीदी हुई है प्रभु, मैं तेरा धन्यवाद करती हूँ कि पिता तेरी बेटी के लिए मैं प्रार्थना करती हूँ विश्वास के साथ, इनके हस्बैंड के लिए विजय को आत्मा में हम छूते हैं खुदा बाप पिता परमेश्वर, जो इन, इनकी लाइफ में खुदावंद इन दोनों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग है खुदा बाप, ये सभी खुदा बाप मिसअंडरस्टैंडिंग का आत्मा यीशु नासरी के नाम से जाए by fire in the name of Jesus. हर बंधन इनके जीवनों में टूटने पाए परमेश्वर, क्योंकि तू बंधन को तोड़ने की सामर्थ्य को रखता है मेरे परमेश्वर। दया करें और खुदा बाप इनका डाइवोर्स कैंसिल होने पाए in the name of Jesus. खुदा बाप क्योंकि तूने जिनको जोड़ा है कोई मनुष्य, कोई डाइवोर्स, कोई भी अंधकार की ताकत अलग नहीं कर सकती प्रभु जी। आप खुदा बाप मैं मांगती हूँ खुदा बाप इनके लाइफ में एक खुदावंद ब्लेस्ड फैमिली की मैं घोषणा करती हूँ इनके जीवनों में in the name of Jesus, amen. Hallelujah. Thank you father, thank you father. जिन्होंने लिखा हुआ है शोभा जॉय लक्की जी, उनका pray, pray for my family. और आगे लिखा हुआ है Akash Gill ji, please pray for me. जिन्होंने, आ, अपने लिखा हुआ है कमेंट बॉक्स में मुझे please pray for me, please pray for me. और जिन्होंने कल्पना सिंह जी, उन्होंने लिखा है I received it, I received. और सचमुच परमेश्वर आपके जीवनों में काम कर चुका है और आप अपने जीवन में टेस्टिमनी को देखेंगे। आमीन, हालेलुया।
स्नेहा, स्नेहा इनका है, please pray for my family, relative, spiritual life growth, spiritual life partner, please pray. Okay, आ, मैं इसलिए सभी नाम पढ़ रही हूँ कि मैं इन सब के लिए जिन्होंने अपनी प्रेयर को रखा है उन सब की प्रार्थनाओं को इकट्ठा करूँगी। आप रिसीव करते रहें अपने अपनी अपनी प्रेयर को और सचमुच प्रभु का आत्मा आपको छुए। विक्रम राज जी, अ, इनके सिस्टर जी मेरे लिए प्रेयर करें, मेरे चेस्ट में इन्फेक्शन है, पेन भी है। जी ब्रदर जी, मैं करूँगी आपके लिए प्रार्थना भी। ओके जी, hallelujah, hallelujah, thank you, thank you, thank you, glory be to God. तो आइए मैं प्रार्थना करती हूँ। मेरे सामर्थ्य खुदा बाप, जिन जितनों ने भी खुदा बाप आप पर विश्वास करते हुए ये लाइव सेशन में अपने कमेंट बॉक्स में पिता प्रार्थनाओं को रखा है प्रभु, आप एक एक जन की प्रार्थनाओं का उत्तर दे चुके हैं। मेरा विश्वास है मेरे खुदा बाप, जिस तरह तूने उस अठत्तीस साल के रोगी को चंगाई दी थी, पिता मैं इस भाई के लिए प्रार्थना करती हूँ जो चेस्ट की प्रॉब्लम है, पिता चेस्ट की में पेन है, खुदा यीशु नासरी के नाम से हर इन्फेक्शन का आत्मा प्रभु तेरे लहू के द्वारा, तेरे ब्लड के एक एक कतरे के द्वारा वो जाता रहे और पिता एक एक टेस्टिमनी, एक गवाही इनके जीवन में आए। प्रभु यीशु के नाम से मैं मांगती हूँ इनकी घराने के लिए तेरी हीलिंग के दूत अभी जाएँ पिता परमेश्वर, इनकी बॉडी को पिता छू जाए मेरे खुदा बाप, और प्रभु हीलिंग दे, चंगियाई दे मेरे खुदा बाप। तेरा धन्यवाद करती हूँ, तेरा शुक्र करती हूँ मेरे प्रभु जी। सचमुच तेरा आत्मा, तेरा अनुग्रह इनकी लाइफ में ठहरे प्रभु जी। इस बहन के लिए प्रार्थना करती हूँ खुदावंद, जिन्होंने पिता अपने लिए लिखा हुआ है, फैमिली के लिए शोभा जी ने लिखा हुआ है, शोभा जॉय लकी इन्होंने भी लिखा हुआ है, जितनों ने भी प्लीज प्रे फॉर मी लिखा हुआ है, मैं उन सबको प्रभु जी तेरे आगे लेके आती हूँ प्रभु। आत्मा में मैं उनको छूती हूँ प्रभु, वो भले शरीर में मेरे साथ नहीं है लेकिन आत्मा में एक एक पर्सन को मैं छूती हूँ खुदा तेरे सामर्थ के द्वारा प्रभु। तेरा आत्मा इनके जीवनों में काम करे और प्रभु जी कोई भी अंधकार की ताकत इनके लाइफ में कार्य न करे प्रभु यीशु मसीह यीशु नासरी के नाम से इनके हर एक ख्वाहिश को, हर एक इच्छा को खुदा आप पूरा करें और पिता परमेश्वर ये आप में बढ़ते रहे, आपकी महिमा को देखते रहे और आपके जलाल को देखते हुए आपके अपने जीवन में एक बड़ी टेस्टिमनी को लें। और मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु यीशु मसीह जी का एक बार फिर, जिन्होंने मुझे ये इस लायक समझा कि मैं आपके साथ वर्शिप मैं कर सकी। और मैं परमेश्वर का दिल की गहराइयों से और पास्टर जी परमेश्वर के दास RAJA MASIH जी के लिए धन्यवाद करती हूँ, उनकी फैमिली का धन्यवाद करती हूँ, उनकी टीम का धन्यवाद करती हूँ। और आज का दिन यहोवा ने हमारे लिए बनाया है कहते हुए मैं इस लाइव सेशन को से आपसे विदा लेती हूँ और उम्मीद करती हूँ ये लाइव सेशन में आपने एंजॉय किया होगा, प्रभु की हजूरी का आनंद लिया होगा, प्रभु की हजूरी का, उसका, उसकी महिमा के द्वारा, उसके वचन के द्वारा, उसकी प्रार्थनाओं के द्वारा। और मेरा बातचीत आपसे करना, हमें इकट्ठा करना, ये परमेश्वर की ही योजना के तहत हुआ है। और सचमुच thank you, glory be to God. प्रभु को नाम को जलाल मिले, महिमा मिले। Thank you everyone, thank you परमेश्वर जी, थैंक यू पास्टर जी, मैं धन्यवाद करती हूँ। और बहुत जल्द मैं एक इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट करना चाहती हूँ कि जो मुझे देख रहे हैं कि मेरा सॉन्ग बहुत जल्द प्रभु की हजूरी में मैं डब कर चुकी हूँ, वीडियो बना चुकी हूँ, ऑडियो भी, और रिलीज होने जा रहा है इसी मंथ के लास्ट में। और उम्मीद करती हूँ जब ये सॉन्ग आप सुनेंगे आप सेम नहीं रहेंगे, प्रभु का आत्मा इस सॉन्ग के द्वारा भी कार्य करेगा। और सचमुच बहुत ब्लेस्ड सॉन्ग है। और जब हमने ये सॉन्ग किया था तो प्रभु का आत्मा हमारे साथ था। और बहुत जल्द आप मेरे एक न्यू अपकमिंग सॉन्ग को सुनने जा रहे हैं और आप मेरे, आ, मेरे, मेरा साथ दें ताकि हम सब मिलकर उस परमेश्वर को महिमा दे सके, उसके नाम को ऊंचा उठा सके। और इस पूरे संसार में उसके सिवाय और कोई दूसरा नाम नहीं है जो हमें आजाद कर सकता है, जो मुझे हमें रिहा कर सकता है। और इसी टॉपिक के ऊपर अपने बंधनों को टूटता हुआ देखने के लिए ये सॉन्ग भी मेरा ऐसा ही सॉन्ग आ रहा है। और उम्मीद करती हूँ जब आप सुनोगे आप सेम नहीं रहोगे, आप प्रभु का आत्मा आपके साथ होगा। और आप इस सॉन्ग को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कमेंट ज़रूर करें। और प्रार्थनाओं में इस सॉन्ग को रखें, अपने हर एक पर्सन इस सॉन्ग को प्रार्थनाओं में रखें ताकि ये आपको छुए और प्रभु का आत्मा आपको छुए और सॉन्ग सचमुच आपके लाइफ में सौ गुना फल को लेके आए। Hallelujah, praise the Lord. और एक बार फिर धन्यवाद करते हुए मैं आपसे विदा लेती हूँ। आपका धन्यवाद, शुक्र करती हूँ कि आपने मुझे सुना और आपने कमेंट किया।